नमस्कार दोस्तों, आज हम देखने जा रहे हैं जो शिक्षक भर्ती प्रक्रिया है उसमें अतिथि शिक्षकों के बारे में जानकारी। अतिथि शिक्षकों को पहले कहा गया था कि आपकी महासभा बुलाए जाएंगी, फिर महासभा में कहा गया नई नीति बनाएंगे, फिर उसमें कहा गया कि आपकी नियमितीकरण किया जाएगा। नियमितीकरण के बाद अब एक आदेश आ गया है कि आपको अतिथियों के लिए अब बाहर निकाल दिया जाएगा यदि नई नियुक्ति होती है तो। ये संपूर्ण जानकारी के बारे में हम देखेंगे। अतिथि शिक्षकों को नियमित करने की योजना बनाई जाएगी। ये शिवराज सिंह चौहान जी ने 2 सितंबर को भोपाल में महासभा का आयोजन किया था, उसमें कहा था। इससे पहले अतिथि शिक्षकों को जो अनुबंध रहेगा वो आपका एक साल का होगा। पहले तो एक साल का होगा और जो योग्यता में आएंगे उनके लिए परमानेंट किया जाएगा। इसके साथ साथ ही नई नीति का निर्माण किया जाएगा अतिथि शिक्षकों के लिए। ये सब सरकार की तरफ से पहले बताया गया है, लेकिन हम देखते हैं आज एक नया नियम जारी कर दिया है। नियमित शिक्षकों की ज्वाइनिंग के बाद अतिथि शिक्षकों को कार्यमुक्त होंगे। अतिथि शिक्षक क्या हो जाएंगे? कार्यमुक्त हो जाएंगे। स्कूली शिक्षा विभाग का आदेश, तुरंत कार्रवाई होनी चाहिए। प्रदेश के विभिन्न स्कूलों में पढ़ाने वाले अतिथि शिक्षकों को नियमित करने की उपस्थिति होते ही, जो नियमित शिक्षक आता है उनकी उपस्थिति होते ही कार्यमुक्त कर दिया जाएगा। इस संबंध में स्कूल शिक्षा विभाग ने सभी जिले शिक्षा विभाग अधिकारियों और संकुल प्राचार्य को निर्देश जारी कर दिए गए हैं। इसके तहत विभाग ने नियमित शिक्षकों की उपस्थिति के बाद आमंत्रित किए गए अतिथि शिक्षकों के ऑनलाइन बिल जनरेट कर कार्यमुक्त करने के निर्देश दिए थे, लेकिन नियमित शिक्षकों की उपस्थिति के बाद भी संकुल प्राचार्य द्वारा अतिथि शिक्षकों को गेस्ट फैकल्टी पर यदि रखा जाता है, कार्यमुक्त नहीं किया जाता है, पोर्टल से कार्यमुक्त नहीं किया गया है, तो विभागीय अधिकारियों ने इस पर कड़ी आपत्ति करते हुए कहा है कि यह शासन के यह शासन के आदेशों की अवहेलना होगी और घोर नियमितता दर्शाई जाएगी। इसके बाद जब फिर से संकुल प्राचार्य को निर्देश दिए गए तो जिन स्कूलों में रिक्त पदों पर नियमित शिक्षकों की पदस्थापना हो चुकी है, ऐसे स्कूलों से तत्काल अतिथि शिक्षकों के ऑनलाइन बिल जनरेट कर उन्हें दो दिन में कार्यमुक्त करें। अगर ऐसा नहीं किया जाता है तो इस मा, मामले ऐसे मामले यदि सामने आते हैं, ऐसा नहीं किया जाता है तो संबंधित पर कार्रवाई की जाएगी। क्या होगा यदि उन्होंने बात नहीं मानी तो उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। लोक शिक्षण संचालनालय के डीएस कुशवाहा ने इस संबंध में विकास खंड शिक्षा अधिकारियों को भी निर्देश जारी किए हैं। ये रही जानकारी। लेकिन इससे पहले हमने आपको बताया, इन्होंने कहा था नई शिक्षा नीति बनाएंगे क्योंकि अतिथि शिक्षक दस और बारह साल से कार्य कर रहे हैं।
इसके साथ ही उन्होंने कहा था कि नियमित करेंगे, नियमित करने की योजना बनाएंगे, लेकिन अभी जो नए अतिथि हैं उनके लिए एक साल का अनुबंध किया जाएगा। यह शिवराज सिंह चौहान जी ने कहा था। इन्होंने कहा था कि जब अतिथि शिक्षकों के इस योजना को भुलाया, इस योगदान को भुलाया नहीं जा सकता जो अतिथि शिक्षकों का योगदान है, क्योंकि इन्होंने कहा था कि जब रेगुलर शिक्षक नहीं थे तब अतिथि शिक्षकों के रूप में आपको पढ़ाने का दायित्व सौंपा गया था। मुझे यह कहते हुए प्रसन्नता होती है कि अतिथि शिक्षकों की पूरी कर्तव्य निष्ठा के साथ अपने दायित्व का निर्वहन किया, लेकिन अब क्या हुआ कि यह नया आदेश जारी कर दिया जिसमें अतिथि शिक्षकों के लिए हटा दिया जाएगा। अब उनकी जो आपकी निष्ठा है, कर्तव्य निष्ठा है, उसके साथ क्या हुआ, आप इसमें कमेंट करें कि क्या होना चाहिए, अतिथि शिक्षकों के साथ जो हुआ वो गलत हुआ या सही हुआ। अपनी राय अवश्य दें। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें जिससे सभी तक यह जानकारी पहुंच सके। अब आगे सरकार से क्या करना है, आंदोलन करना है या फिर ऐसे ही नियम बनाना है, इसके लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, लोग जागरूक होंगे तो इसके विपक्ष में कुछ किया जाएगा। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे सबसे पहले आप तक जानकारी पहुंच सके।